बीसे साल तनुशरी दत्ता ने हैश्ट्राइग मीटू मूवमेंट को लेकर नाना पाटेकर पर यौन उत्पीडन का आरोफ लगाया था जिसके बाद से ही वाले मुड में हैश्ट्राइग मीटू मूवमेंट के चलते अब तक कई लोगों के चहरे सामने आ चिके है और बॉलिवुड से लेकर टीवी के कई एक्ट्रसस ने खुलासा किया था कि उनके साथ यौन उत्पीडन किया गया है इस मुमेंट के जर्ये आलोक नात, विकास, बेल, साजित खान, राजकुमार ही रानी और नाना पाटेकर जैसे स्टार्स के नाम सामने आ चुके है वहीं अब लीजिये, बॉलिवुड की देसी गर्ल प्रियंका चोप्रा ने भी खुलासा कर दिया है कि वो भी यौन उत्पीडन का शिकार हो चुकी है दरसर हाली में प्रियंका ने york के एक इवइंट के दौरान अपनी आप्टी सुनाई और बताया कि उन्हें भी यौन उत्पीडन का सामना करना पड़ा ठाए बता दे कि जब इस इविंट के दौरान प्रियंका से पूछा गया क्या उनके साथ कभी यौन उत्पिडन हुआ तो इस बार देशी गर्ल ने बेजिजिक कहा शायद इस कमरे में मौजूद सभी महिलाओ के साथ कम से कम एक बार ऐसा जरूर हुआ है क्योंकि ऐसा महिलाओ के साथ होता आया है प्रियंका ने अपने आप बिती बताते हुए कहा अब क्योंकि हमें एक दूसरे को समर्थन दे रहे हैं इसलिए लोगों के पास अब हमें रोकने की शक्ति नहीं है हमारे पास हमेशा से कहने के लिए था बस किसे ने हमें सुना नहीं लेकिन अब जब हम एक दूसरे को सुपोर्ट कर रहे हैं तो कोई हमें रोप नहीं सकता और ये एक अविश्वस्मिय शक्ती है अब अगर मेरे पास एक कहानी है और मुझे लगता है कि मैं अकेली नहीं हूँ और मुझे इसे बताने में कोई शर्म नहीं है बदा दे कि प्रियंका से पहले हाली में दंगल गल पातिवा सना शेक ने भी खुलासा किया कि वो भी यौन उत्पीडन की चपेट में आ चुकी है वैल बात करें प्रियंका के प्रोफेशनल फ्रंट की तो जल्द ही वो परानकतर के साथ फिल्म The Sky Is Pink में नजर आने वाली है इस फिल्म में दोनों के साथ जारा वसीन भी इंपोर्टन रोल में दिखाई देंगी वैसे आपको हमारी ये स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बॉलिवूर से जुड़ी खप्रों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ ड्याती चाहतीं अंगी देटीवा बैस्ट टांटीव ये थे लिए विल्म में ये अजऱ् सामी सिदीखी ए साकेश सालम अगी ट्रेकर थे लिए अ बंवर्ड इंगीं थे लिए जाएं इन फिल्या है जोबीज यह जोवाद है अगे नगी जोगाने कुट्टेवे लेखाइस फूल देश्टी फिल्म इस पिल्म इसे कुट्री में बिगस्तार्स और रजनीकांत अक्षयकुमार और शाहिद कपूर और फिर फिर गनेश अचार्याः और नानपातेकर my question is no you cannot do that somebody who's gotten away legally by harassing me sending goons to attack me you cannot work with that person and rub it on my face where I had to walk away from the industry out of fear trauma emotional and psychological you know trauma I had to walk away and I could not do movies because I I was afraid to put a movie set because of all this horrendous stuff that went on have y'all ever experienced being attacked by an angry mob how many people over here have experienced being attacked by an angry mob a mob lynching how many of y'all have been a part of a mob lynching none of y'all you do not know how horrendous that situation is you don't know if you're gonna come out of it alive they were breaking our windshields our car one guy was jumping on top of the car my mom and dad were inside the car do you know how horrendous it is to see your parents in a situation which they're not even supposed to be in I was sitting there and thinking what if I'm gonna lose my parents tonight I was worried if if you're gonna go to the hospital or are we gonna go home so after all this these big stars are you soulless and conscienceless does it not matter at all you want investigation how much investigation do you want for you to condemn these actions Manse has been attacking the film industry for a very long time they themselves came and spoke that we will get Tanushita out of the city we will get her out of the industry so this investigation karne ki zharurat ni hai unhoon hai khudi bola woh kya karre hai unhoon hai khudi bola woh kya karre hai mura media mein record hai nana partikor ar raj thakari ki dosti thi us waak unhoon hai political party join ki thi is kya investigation chahiye aapko aap batayye na yeh bahane hai aap sab loho kya you don't want to stand up for what's right and you want to support you want to keep supporting criminals you know I'm not saying that come out with all your secrets of what happened to you and what happened to this thing just stop working with them you don't want to tell what happened to you maybe nothing happened to you and that's why you're not even compassionate about anybody else who's speaking their truth maybe nobody harassed you ever in your life absolutely fine but if somebody's saying something at least have the heart to listen to that person I went to the producers and the actors association and I got no help from there what's the point of creating such fake bogus associations if the associations also don't do anything for you just because this guy goes around sucking up to big actors and getting small roles in their movies stop don't you have don't you have to show your face to god someday in life are you not even concerned about that stop working with these people well I came to India for a holiday and I you know got this response from the media a lot of people wanted to speak with me key why have you been away and last eight years may all kinds of gossip about me malicious gossip in print on YouTube behind closed doors yeh hua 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 this and that I wanted to set the record straight so that you can tell yourself the truth to yourself you know people media everybody else you know people you know people media everybody so listen to me what happened to me I have 10 years ago I said 10 years ago and after 10 years away I could tell myself many things in my life have been done and I stopped myself there and I learned a lot of things in my life there I have learned a lot of things in my life where it was a journey for me because I am also standing in front of you and I am speaking चलारिटी से और शक्ति आपि अपनी कहानी, जो जंग मैं बहुत पहले छोड कर दो जा चुकी थी, आप नहीं लड़ सकते अकेले। आप बहुत कर दो दो, किया हुआ था, कया हुआ था, तो यह सारे इंट्व्यूस चल रहते हैं और किसी ने मुझे पूछ लिया कि हमारे देश में मीटू मूवमेंट क्यों नहीं होता तो मैंने बुला मीटू मूवमेंट कहां से होगा दस साल पहले जब मैंने कंप्लें की थी उसका क्या हुआ मुझे जस्टिस मिला सब तो ऐसे प्रिटेंड कर रहे हैं कि ऐसे कुछ भी नहीं हुआ लोग भी काम कर रहे हैं इन लोग के साथ उसको पहले मैटर सॉल्व करो फिर मीटू शीटू बोलना यहाँ पर इंडिया में न सबको आदत है अमेरिका में जोबी होता है उनको कॉपी करना है यहाँ पर वहां के कपड़े करना है वहां के हैरस्टाइल कॉपी करना है वहां मीटू हुआ तो यहां भी शमने शुरू कर दिया तुम हो क्या मीटू के लायक वहां की law and order system और वहां का जो community है, वहां की awareness, सोच और विचारधारा Me Too movement को support करती है वहां के उस देश में ये movement तब हुआ जब लड़कियों ने सामने आके बात बोलनी शुरू कर दी जब तक उन्होंने बोली नहीं थी, तब तक सारा कुछ रखा हुआ था लेकिन जब उन्हें बोलना शुरू कर दिया, पूरा पहाड गिर परा लेकिन हमारे देश में लड़किया आदी जुक से बोलती ही आ रही है, बोलती ही आ रही है लेकिन तुम लोग सुनते नहीं हो तुम लोग लड़कियों को ही prostitute बना देते हो सबसे पहला रियक्शन हमारे देश में जब भी कोई लड़की कुछ भी कम्लें करती है यह तो मैं अभी हरास्मेंट की बात कर रही हूँ, असौल्ट भी होते हैं, अब्यूस भी होते हैं और कितनी सारी चीज़, एक लड़की अगर आके किसी पर, किसी आदमी पर यह भी अरोप लगा लेना कि इसने मेरी कोई चीज चुरा ली उस पर भी सबसे पहले डाउट उस पर फेका जाता है कि जलकी सच बोल रही है कि जूट बोल रही है तो तुम लोग ऐसे हो, तुम लोग मीटू के लायक नहीं हो, तुम से नहीं होगा मीटू यहाँ पे तो यह अमेरिका को कॉपी करके हमको मीटू करना चाहिए तुम अगर एंवायमेंट क्रेट करोगे जहाँ पे लड़कियों को लगेगा कि हाँ अगर हम आके कुछ बोलते हैं तो उसका कुछ निकलेगा असर यहाँ मैं नहीं बोल रही हूँ कि पूरा पहार टूटके गिरना चाहिए हिला तो थोड़ा सा हिले तो एका पंकंकर पत्थर तो गिरे यहाँ पूरा का पूरा पहार वैसे ही फिक्स रहता है तो कौन आएगा बोलने के लिए मैं यहां रहती नहीं हूँ मैं अमेरिका में रहती हूँ मैं कुछ वहां का green card मिल चुका है मैं वहां की resident हूँ अभी यहां पे हूँ चुटिया मना के चली जाओंगी वहां पे मेरी life है वहां पे मेरी jobs है वहां पे मेरी income है मैं आओंगी फिर से next year चुटिया मनाने के लिए तो मुझे नहीं फ़रक पड़ता कि यह बॉलिवूड वाले में साथ काम करे ना करे लेकिन जिन लड़कियों को आप बोल रहने के आगया के आप बोलो उनको फ़रक पड़ता है उनकी पूरी लाइवलिवूड यहां पे है उनकी सोसाइटी यहां पे है आप समझ नहीं है तो यह बस बोलने की बाते हैं आपको माहौल करना पड़ेगा जब कोई इंसान कमफिर्टबली बोल भी सके और सुनो सुनो बस फिर डिसाइड करो यहां पे सुनते ही नहीं है लोग पहले ही जीब सा कुछ अब जीब सा कुछ थो कर देंगे आपके उपर